Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही अच्छी वैकेंसीज लेकर आए इस वीडियो में। रेसिडेंशियल स्कूल है, वो भी बहुत ही अच्छा रेसिडेंशियल स्कूल है, क्योंकि पूरा जो पूरा स्कूल है वो एयर कंडीशन है, एयर कंडीशन क्लासरूम है। आपको फुल्ली फर्निश्ड फ्लैट मिलते हैं अगर आप वहाँ पर फाइनली सेलेक्ट हो जाते हैं। फर्निश्ड फ्लैट मतलब आपको बेसिक नेसेसिटी की चीज़ लेके जानी है, जैसे अपने कपड़े वगैरह, बाकी सारी चीज़ें वहाँ पर, फर्नीचर, टीवी, सारी चीज़ वहाँ पर आपको फ्लैट में ही अवेलेबल मिलेगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। फ्रेशर भी इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस में शामिल हो सकते हैं। इससे भी खास बात यह है कि ये जो स्कूल है वो रन कर रहे हैं आईआईटीएन और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साइंटिस्ट हैं, मतलब वैज्ञानिक हैं और एक आईआईटीएन है, दोनों मिलकर इस स्कूल को रन कर रहे हैं। तो इसका जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है, आप इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस में कैसे शामिल हो सकते हैं, बाहरी राज्य से बिलोंग करते हैं, दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं, फिर भी इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में अगर शामिल होना चाहते हैं तो बिल्कुल आ, कर सकते हैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट अगर आप इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि फ्री जो है रेसिडेंस अवेलेबल है, साथ ही साथ मल्टीपल बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन की क्या सब्जेक्ट है, क्वालिफिकेशन क्या है, पोस्ट क्या है जिसके लिए वैकेंसीज आई हुई हैं, और अगर आप वाकई इंटरेस्टेड हैं इस जॉब के लिए तो बाकी आगे नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना होगा, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में ही देखने को मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये स्कूल का जो है स्कूल है जिसमें कि नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक की पढ़ाई हो रही है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्कूल का मेन गेट है, तो और ये पूरी तरह से कम्प्लीटली जो है ना रेसिडेंशियल भी है और एयर कंडीशन भी है। चलिए अब डिटेल्स हम देखेंगे एडवर्टीजमेंट की। ये एडवर्टीजमेंट की डिटेल्स हैं जिसमें कि post graduate teacher science, commerce and humanities, कहने का मतलब है ऑल सब्जेक्ट वैकेंसीज है, post graduate teacher all subject. तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए मास्टर डिग्री एंड बीएड है अगर आपके पास, तो यहाँ पर आप एलिजिबल हो जाते हैं। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर में ऑल सब्जेक्ट है, मास्टर डिग्री या graduation with BEd, CTET TET की कोई ज़रूरत नहीं है, एक्सपीरियंस भी नहीं मांग रहे हैं, है तो अच्छी बात है, ऐसे मांग नहीं रहे हैं कि इन्होंने क्वालिफिकेशन के साथ एक्सपीरियंस को मैंडेटरी एसेंशियल नहीं बताया है, तो बिना एक्सपीरियंस के भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी ऑल सब्जेक्ट है, किसी भी सब्जेक्ट से आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस से आप ग्रेजुएट है, किसी भी सब BA, BSc, BCom, BE, BTech, BMS जो भी आपके साथ है एंड बीएड, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एमपेड है अगर तो स्पोर्ट्स टीचर के लिए, अप्लाइड आर्ट्स के लिए MA, diploma in fine arts and BEd. Office assistant के लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। रिसेप्शनिस्ट के लिए ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। हॉस्टल वार्डन के लिए मेल या फीमेल ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। नर्स के लिए फीमेल कैंडिडेट की रिक्वायरमेंट है। और एचआर मैनेजर के लिए एमबीए अगर है या मास्टर इन सोशल वर्क या पीजी इन एचआर है, दो साल की एक्सपीरियंस है तो एचआर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन रिलीज कहाँ से हुई है और क्वालिफिकेशन के साथ मैंने आपको ये बता दिया कि सब्जेक्ट के साथ क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। स्कूल का नाम तपोवन इंटरनेशनल स्कूल है जो कि नर्सरी से लेके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक है और ये रेसिडेंशियल स्कूल है, डे कम रेसिडेंशियल मतलब रेसिडेंशियल आवासीय स्कूल में पढ़ाई होती है दिन के टाइम में, लेकिन आवासीय स्कूल है जहाँ बच्चे रह के पढ़ते हैं। Tapovan International School is affiliated to CBSE, CBSE board की पढ़ाई होगी। आईआईटी टेक्नोक्रेट और एक साइंटिस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये इस, इस, अ, स्कूल को रन कर रहे हैं, इन्होंने खोला है स्कूल को और यही रन कर रहे हैं, आईआईटीएन है और वैज्ञानिक है। TIS provide, TIS means Tapovan International School को ये टीआईएस बुला रहे हैं शॉर्ट में। Provides air condition classroom, hostels and staff quarters in lush green campus, campus looking for creative, hardworking and experienced teacher और personnel for the following. तो इन्होंने क्या-क्या बेनिफिट्स बताए कि एयर कंडीशन क्लासरूम रहेगा, हॉस्टल की फैसिलिटी है बच्चों के लिए और स्टाफ के लिए क्वार्टर्स की फैसिलिटी है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस थोड़ा लिखा है लेकिन अगर नहीं भी है तो अप्लाई कर दें, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहले कैसे अप्लाई करना है वगैरह ये समझ लेते हैं। Furnished accommodation with other perks, furnished मतलब कुछ भी लेके नहीं जाना है, सब कुछ वहाँ पे एकोमोडेशन रेसिडेंस में सब कुछ अवेलेबल रहेगा। Computer knowledge and fluency in English are mandatory for all post, computer थोड़ा आना चाहिए। With other, uh, furnished accommodation with other perks and facilities will be provided to staff. तो स्टाफ मेंबर को पर्क्स दिए जाएँगे, फैसिलिटीज दी जाएँगी मल्टीपल। अगर आप में से किसी कैंडिडेट ने ऑलरेडी यहाँ पर काम किया हुआ है तो अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कर सकते हैं, जिससे बाकी कैंडिडेट को हेल्प मिले। Interested candidate can email their, uh, complete resume. अच्छा, ये स्कूल है कहाँ पर? ये मेहसाना में है, गुजरात स्टेट में है। सॉरी, मैंने बताने में देर लेट कर दिया, मैं भूल गई सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते करते कि ये गुजरात में है, डिस्ट्रिक्ट मेहसाना में है, पोस्ट ऑफिस लिंच मतलब लिंच मतलब गुजरात स्टेट में है। Interested candidates can email their complete resume along with, तो इसमें अब अगर आप इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस में शामिल होना चाहते हैं तो करना क्या रहेगा इसके लिए कि सेवन डेज के अंदर ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को ये पब्लिश हुआ है न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट, तो सात दिनों के अंदर मतलब कि आप फिफ्थ दिसंबर तक ईमेल आईडी पर अप्लाई कर दे, पहले बायोडेटा और उस पर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ पेस्ट कर दे बायोडेटा पे, और उसको आप ये जो ईमेल आईडी है Tapovan A D M admin at the rate Gmail dot com, इस ईमेल आईडी पर आप भेज दें। सब्जेक्ट लाइन में जिस सब्जेक्ट जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो लिख दें, जैसे एप्लीकेशन फॉर द ईमेल की जो सब्जेक्ट लाइन होती है उसमें जरूर लिखे application for the post of for example post graduate teacher history at T I S Mehsana, और फिर मेन जहाँ पर, अ, कंटेंट जहाँ पर लिखते हैं वहाँ पर लिख दे कि I wish to apply for this post at your esteemed organisation and I attach my updated biodata along with passport size photograph herewith. ऐसे करके आपको फिर पीडीएफ में कन्वर्ट कर ले बायोडेटा, अटैच कर लें एज एन अटैचमेंट, ईमेल पे भेज दें। वो भेजने के बाद फिर आप पहले तो ईमेल पर आप भेजें, उसके बाद फिर उसकी प्रूफ रख लें ईमेल की, and then you can attend a walk in interview and twenty third, twenty fourth, twenty fifth December, तेईस, चौबीस और पच्चीस दिसंबर को फिर आप जो है वॉक इन इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। वॉक इन इंटरव्यू के लिए आपको कहाँ जाना होगा? Tapovan international school, Ahmedabad, Mehsana, express highway, post office Linch, district Mehsana, Gujarat. तो ये जो है ना, ये एड्रेस है। तो अगर आप वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो वेबसाइट विजिट कर लें, W W dot Tapovan school dot net. एक तपोवन अलग मिलेगा, वो अलग जगह पे, ये डॉट नेट करके आपको वेबसाइट अगर देखना चाहते हैं, एड्रेस कंफर्म करना चाहते हैं, ईमेल आईडी कंफर्म करना चाहते हैं तो वेबसाइट विजिट कर लें। बाकी एडवर्टीजमेंट जो है ना न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है, वो आपको इसी से स्क्रीनशॉट लेनी होगी। अभी मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट, ये इसकी इमेज को छोटा कर देती हूँ, तो आप एक बार में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है और आप में से किसी ने ऑलरेडी काम किया है तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दें। अगर आप इस तरीके की और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, क्योंकि गवर्नमेंट की वैकेंसीज आती हैं, उसके लिए पोस्ट लिमिटेड होते हैं, जहां पर लाखों कैंडिडेट ने बीएड, टेट वगैरह किया हुआ है, वैकेंसीज हज़ार के काउंट में ही फिल किए जाते हैं और हर साल लाखों कैंडिडेट पास आउट हो रहे हैं, तो वैकेंसीज कम है गवर्नमेंट में सरकारी टीचर्स की। तब तक में अगर आप प्राइवेट ज्वाइन करना चाहते हैं, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी, तो मैं आप कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं अच्छी अच्छी वीडियोस, अच्छी अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की अपने यूट्यूब चैनल पर अपडेट करती रहूँगी। तो ये एक प्राइवेट स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल नहीं है, बट एक आईआईटीएन और भारत सरकार के वैज्ञानिक द्वारा चलाया जा रहा है, तो इसका स्टैंडर्ड थोड़ा अच्छा है स्कूल का। आप सभी को best wishes, thank you very much.